नमस्कार, मेरा नाम है अंकुर गुर्जर और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम। घर परिवार के बीच, दोस्तों के बीच कहीं भी कभी भी आपको भूख लगी या कुछ मज़ेदार खाने का मन किया तो आपने मोबाइल फ़ोन निकाला, ऑर्डर कर दिया और कुछ ही देर में मनपसंद रेस्तरां का मनपसंद खाना आपके घर पहुंच जाता है। इसके ऊपर से आपको मिलता है डिस्काउंट, यानी रेस्तरां से कम पैसों में घर बैठे खाना। पर यह सुविधा शायद अब आपको ना मिले। हम आपको बताते हैं कि यह पूरा मामला क्या है। ज़ोमैटो और swiggy जैसी फूड एग्रीगेटर कंपनियां ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहकों को अपनी ओर लोभाने के लिए तरह-तरह की स्कीम चलाती हैं और उसके अंदर डिस्काउंट देती हैं। इनके कई तरीके होते हैं। एक तो यह कि रेस्तरां में जो कीमतें होती हैं उनसे कम कीमतों पर यह फूड एग्रीगेटर आपको खाना दे देते हैं। दूसरे, वे आपको कॉम्प्लीमेंट्री डिश देते हैं, यानी आपने एक डिश ऑर्डर किया तो दूसरा डिश आपको उसके साथ मुफ्त दे देते हैं। इसके अलावा उनकी कैश बैक स्कीम भी होती है, यानी आपने जितने का खाना मंगाया उसका एक हिस्सा आपको बाद में वापस कर देते हैं, यानी आप उतने पैसे का कोई दूसरा खाना ऑर्डर कर सकते हैं। इससे रेस्तरां वालों का कारोबार प्रभावित होने लगा है। अब जब आपको घर बैठे रेस्तरां से कम पैसे में खाना मिल रहा हो तो आप रेस्तरां क्यों जाएंगे? इससे परेशान रेस्तरां वालों ने ज़ोमैटो के खिलाफ आंदोलन चला दिया है। यह कहा गया कि वे उसका बॉयकॉट करें। इसके बाद रेस्तरां वालों के संगठन ने हस्तक्षेप किया। फ़ेडरेशन ऑफ़ होटल्स एंड रेस्तरां एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी कि FHRAI ने फूड एग्रीगेटर्स यानी जो कंपनियां रेस्तरां से घर घर खाना पहुंचाने का काम करती हैं, उन्हें कहा कि वे तुरंत हर तरह का डिस्काउंट और स्कीम बंद कर दें। ऐसा उन्होंने नहीं किया तो उनके खिलाफ पूरे देश में आंदोलन शुरू कर दिया जाएगा। FHRAI ने zomato, swiggy, nearby, dine out price hike, easy diner, magic pin को यह चेतावनी दी है। NHRAI का तर्क है कि यह एक तरह का अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस यानी कि अनुचित व्यापार का तरीका है। इससे स्टार्टअप कंपनियों को बराबरी का मौका नहीं मिलता और वे ऐसे में कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। FHRAI के उपाध्यक्ष गुरबख्शीश सिंह कोहली ने कहा कि फूड एग्रीगेटर के खिलाफ शिकायत यह है कि उनके करार एक तरफा होते हैं, ये पूरे उद्योग में एक समान नहीं होते और स्टार्टअप के खिलाफ अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस होते हैं। उन्होंने कहा है कि इस तरह का व्यापार होना चाहिए जिससे सबको लाभ हो। FHRAI ने यह भी कहा कि एक स्कीम के खत्म होते ही दूसरा शुरू हो जाता है और यह क्रम साल भर चलता रहता है। इसकी शुरुआत ज़ोमैटो से हुई। उस पर यह आरोप लगाया गया कि वह अव्यवहारिक डिस्काउंट देता है जो कभी किसी रूप में उचित नहीं है। इसके बाद उसके खिलाफ ट्विटर पर हैशटैग logout campaign चला। देखते ही देखते 1200 से अधिक रेस्तरां ने ज़ोमैटो का बॉयकॉट कर दिया। ज़ोमैटो के संस्थापक दीपेंद्र गोयल ने इसके बाद मामला संभालने की कोशिश की और कहा कि वह हर तरह की डिस्काउंट बंद करने पर राजी हैं।
zomato के संस्थापक ने कहा कि मैं इस पर दुखी हूं कि रेस्तरां उद्योग के मुझ जैसे ही लोग इतने दबाव में हैं कि उन्होंने मेरे ही खिलाफ अभियान छेड़ दिया है। हम ऐसी कंपनी बनाना चाहते हैं जो उपभोक्ताओं ही नहीं उद्योग को भी फायदा पहुंचाए। दरअसल ये देश में फूड एग्रीगेटर के बीच चल रही जंग का नतीजा है। इससे उपभोक्ताओं को तो फिलहाल फायदा है, पर छोटी कंपनियां इस तरह की छापामार मार्केटिंग के आगे विवश हैं। वे इस प्रतिस्पर्धा में टिक नहीं सकती। इससे छोटी और स्टार्टअप फूड एग्रीगेटर को तो नुकसान होता ही है, रेस्तरां को भी नुकसान होता है। इससे बाहर निकलने का यही रास्ता है कि इस होड़ को रोका जाए। आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।